नमस्कार स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल हेल्ट टिपस हिंदी में Whenever दोस्तो आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल हैल्थ टिपस हिंदी में दोस्तो आज मैं आप सब के लिए एक बहुत महत्वपुन टोपिक लेका आई हूँ 99% लोग ये नहीं जानते कि बादाम को किन लोगों को भीगो कर खाने चाहिए और किन लोगों को नहीं आईए जानते हैं इसके बारे में आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ बादाम के कुछ महत्वपून फायदे आज मैं आपको बताऊंगी किन लोगों को बादाम भीगो कर खाना चाहिए और किन लोगों को नहीं लगभग 99% लोगों को ये नहीं पता कि बादाम किस प्रकार खाने चाहिए और बादाम खाने से उन्हें क्या-क्या लाब मिलते हैं दोस्तो अक्सर आपने बहुत से लोगों को बादाम भीगो कर खाते हुए देखा है या फिर सुना होगा क्या आप जानते हैं कि किन लोगों को बादाम भीगो कर खाने चाहिए और किन लोगों को नहीं तो चलिए मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से इसकी सारी जानकारिया देती हूं दोस्तों बादाम अपने असी स्वास्ते लाव गुणों के लिए जाना जाता है और सबसे ज़्यादा ये आपके यादास को तेज करने के लिए जाना जाता है बादाम आवशेक विटामिन्स और मिनरल्स जैसे की विटामिन E, जिंक, कैल्सियम, मैगनेशियम और 3 fatty acid से भरपूर है इसलिए हमें बच्पन से ही बादाम खाने को कहा जाता है दोस्तों अक्सर आपने बड़े भुजर्गों को ये कहते वे सुना होगा कि बादाम भीगो कर खाने चाहिए तो आईए जानते हैं कि वो ऐसा क्यों कहते हैं दोस्तों बादाम के तासीर गर्म हो जो दिते बीगोना चाहिए ऐसा इसलिए क्योंकि बादाम के भूरे रंग के छीलके में करने दे देता है फेगा हुआ बादाम पाचन के मन भीगा हुआ बादाम पाचन तंतर के लिए भी बहुत अच्छा काम करता है इसमें लाइपेज नामक का एक इंजाइम होता है जो पाचन के लिए फाइदेमंद होता है इसके इलावा इसके बहुत से फाइदे हैं वचन घटाने के लिए भी ये बहुत ही मददकार होता है दोस्तों बादाम वचन घटाने के लिए बहुत ही ज़्यादा फाइदेमद होता है इसमें जो आपकी भूब को रोकता है भीगा हुआ बादाम एंटी ऑक्सिजन का बहुत ही अच्छा श्रोथ है ये मुक्त कणों की नुकसान से बचाता है और साथी उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को रोकता है भीगे बादाम में वीटमिन्स B, 17 और फॉलिक एसीड कैंसर से लडने औ दिल को स्वस्थ रखने के लिए भी बहुत ही फायदेवन्द होता है जन्रल ओफ न्यूटिशन में प्रकासित एक अध्यन के अनुसार बादाम एक बहुत ही शक्तिशाली एंटी ऑक्सिडेंट एजिंग प्रॉपरटीज है LTL कैलिस्ट्रोल के ऑक्सिकरन को रोगने में मदद करता है बादाम के ये कर दिल को स्वस्थ रखने और पूरे हिर्दे प्रनाली को नुखसान और ऑक्सिडेटिव स्ट्रेस से बचाने के लिए मदद करता है अगर आप दिल की बीमारी की किसी भी रोग से पिडित है तो स्वस्थ रहने के लिए अपने आहार में भीगे बादाम को सामिल कर लें अपने आहार में बादाम को शामिल करने से आपको किसी भी प्रकार का कोई रोग नहीं होगा High blood pressure को बहुत easily करता है control बादाम ब्लड प्रेशर के लिए बहुत ही अच्छा होता है जेनरल फ्री रेडिकल रिसर्च में पता चला है कि बादाम का सेवन करने से ब्लड में अल्फा टॉको फेरोल की मात्रा बढ़ जाते है जो किसी की भी रक्त चाप को बनाए रखने के लिए महत्वपून होता है अध्यान से यह भी पता चला है कि नियमीत रूप से बादाम खाने से एक व्यक्ति का ब्लड प्रेशर नीचे ला जा सकता है इसलिए अगर आप बहुत ही जादा होता है यह पोशक तत्वक गर्वे के शिशु के मस्तिस्क और नूरोलोजिकल सिस्टम के विकास के लिए बहुत ही मददकार साबित होता है इसके इलावा जब बादाम को घिगोया जाता है तो उसे खाना और भी आसान हो जाता है गर्वती महिलाओं की बादाम पार्चन क्रिया के लिए ये खाना बहुत ही चाल होता है भीगे हुए बादाम और नियुकन कंगौने को बहुत ही मदद करते ह। जैनरल और फूट साइंस में में प्रकासित आध्यान में यह पाया गया कि भीगे कच्छे बादाम खाने से पेड जलदी साफ होता है और प्रोटीन पचाना आसान हो जाता है बादाम का छिलका निकल जाने से उसके छिलके में मौजूद एंजाइम अलग हो जाते हैं इस वज़े से फैट तोड़ने में मदद मिलती है बैट कलिस्टरॉल को नियंद्रित करता है उच केलिस्टरॉल की समस्या हमारे देश में सबसे जादा और बहुत ही आम हो गई है उच केलिस्टरॉल हिर्दय रोग और दिल की धमनियों में रुकावत समेथ कई रोगों का एक बहुत बड़ा कारण भी है इसमें बादाम आपकी बहुत ही बड़ी मदद कर सकता है दरहसल बादाम आपके केलिस्टरॉल को भुंयमित करता है और धम्यों की सफाई करके आपको विभीन परकार के हिर्दय रोगों से बचाता है तो चलिए दोस्तों इनके सेवन से बहुत ही ज्यादा नुकसान हो सकता है बादाम के अत्यधिक सेवन से कब्ज और पेट की सूजन हो सकती है क्योंकि इन में उच्छे मात्रा में फाइबर मौचूध होता है दोस्तों यदि आप एक मेगनीज युक्त डायेट पे हैं और आप बादाम खाते हैं तो यह आपके दवाओं से हस्त छेप कर सकते हैं इसकारण यह है कि बादाम भी मेगनीज से युक्त है और शरीर में मेगनीज की उच्छे राशी रेचक और शदियों एंटिबायोटिक दवाओं और कुछ विटामिन E के 15 mg की हर दिन जरूरी पड़ती है बादाम की बड़ी मात्रा में खपत से हम इस मात्रा को बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं अतिरिक विटामिन A की दूस परभाव से दस्त पेट में फुलना दृष्टी का साफना होना सर में दर्ध चक्कर आना और सुस्ती यह कारण है एक औस बादाम में 14 ग्राम फैट और 163 कैलोरी होती है यदि आप अधिक मात्रा में बादाम का सेवन कर रहे हैं और इस कैलोरी को परियाप्त मात्रा में नहीं जला रहे हैं तो आपके शरीर में फैट निश्यत रूप से जमा हो जाएगा और वजन बढ़ता च अधिक मात्रा में बादाम खाने से आपको अलर्जी भी हो सकती है यह एक बहुत ही दुरलब दुसपरभाव है लेकिन कुछ लोगों ने बादाम से अलर्जी के लक्षन भी दिखाए हैं इसके लक्षन होंगे चतक के स्वास में कठिनाई आदी इन सब के लावा हम आपको खास बात बता देना चाहेंगे कि जिन लोगों को पिताशे एवं गुर्दे से समंदित कोई भी विकार हो कोई भी समस्या हो उन्हें बादाम का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसे में बादाम का सेवन करना उनकी समस्या को और भी बढ़ा सकता है तो दोस्तों यह थी ह इसा अधियो के हमारे वीडियो आर चाहिए किंगतर भीडियो Арima Hai पसंद्ध्रमाक है अगर आपको हमारे वीडियोने दोस्तों लिले को सब्सक्राइब करना ना भूले। हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेलू उपचारों के साथ जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें, हेल्दी रहें, खुश रहें, तेंक्यू दोस्तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शियर करें और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें सबी वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें